हेलो फ्रेंट्स आपके स्वागत है मेरे नियू वीडियो में आघ इस वीडियो में दोस्तों हम देल में बात करने वाले केसी जोब जहाँ पर आप मेल हो तो भी अपलाई कर सकते हो यह वर्ग पर्मनेट वर्ग फ्रॉम है अगर आप उफी से करना चाते हो तो भी कर सकते हो यहाँ पे age restriction है 18 साल से ज्यादा, अगर आप retire हो तो भी कर सकते हो, housewife हो तो भी कर सकते हो, student हो तो भी कर सकते हो, आपकी age 18 साल से ज्यादा होनी चाहिए. यहाँ पे graduation में अगर आप 12th pass हो तो भी कर सकते हो और आप graduate हो तो भी कर सकते हो. यहाँ पे पर्मत आपके starting salary 25,000 है जैसे आपका experience बढ़ेगा वैसे आपकी salary पे यहाँ पे growth भी होगा यह permanent work from home है यहाँ पे आपको simply कुछ voice के related work दिया जाएगा और यहाँ पे different type of post भी work available है means different type of post के लिए भी work available है like live chat, voice and non voice पे यहाँ पे different types of categories wise यहाँ पे work है यह AC company है जिन्होंने 14 plus countries के सार टाइप दिया हुआ है अगर आप यहाँ पे apply करते हो और एक live test दे देते हो और आपका selection हो जाता है तो compulsory आपको यहाँ पे job मिलने वाली है तो किस तरह से apply करना है, के से apply करना है, वो सारी details है जिस वीडियो में हम step by step दिखने वाले है नियो आयो दोस्तों तो हमारी चैनल को subscribe कर दीजेगा, वीडियो को like कर दीजेगा और प्यारी सी comment कर दीजेगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है और honestly job करना चाहते हो तो ये वीडियो एंड तब दीखेगा क्योंकि में डीडियेल में आपको explain करने वाली होगी यहाँ पे आप किस तरह से apply कर सकते हो Concentrix नाम की जो company है उन्होंने ये job vacancy launch की है, 15,000 प्लस यहाँ पे job vacancy launch होई है अगर आप ये assessment, exam, live test, exam आप compulsory दे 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 हो यहाँ पे तो आपका selection definitely यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे यह जो form दिया गया होए है उसकी link में आपको description box में दे रही हूँ simply आपको लिंक open करना है और जिस तरह से में यहाँ पे fill up करने वाली हूँ इसी तरह से आपको यहाँ पे यह form fill up करना है तो बेले यहाँ पे हमें हमारी personal information दे देने हैं like हमारा name, first name, middle name, last name यहाँ पे आपको अपना mobile number fill कर देना है देन आपको यहाँ पे अपना email id add करना है देन आपको यहाँ पे अपना आधार number देना है आधार नमबर इसलिए है कि valid और genuine person है या नहीं इसलिए यहाँ पे आपको अपना आधार नमबर एड करना है देन आपको यहाँ पे अपने father's name की detail एड करनी है देन आपको यहाँ पे अपने present address एड करना है अपना pin call डाल देना है यहाँ पे आपको अपना state select करना है यहाँ से आपको अपना city select करना है then आपको यहाँ पे are you 18th year or older यहाँ पे आपको select करना है yes आपको यहाँ पे अपने near about का state select कर लेना है like मैं यहाँ पे Mumbai select कर लेते हूं are you willing to relocate to your preferred work location if you stay outside of it अगर आपने यहाँ पे जो location select किया है आप उसके near about रहते हो तो yes करना है near about नहीं रह रहे हो तो यहाँ पे simply no पे click करना है यहाँ पे simply आपको are you willing to work in 24-7 shift including night shift अगर night shift आप कर सकते हो तो yes करना है simply यहाँ no भी select कर सकते हो education background में अगर आपने जितना किया है वो select कर सकते हो like graduate यहाँ पे आप कौन सी field से हो वो select करना है आपके पास कौन सी degree है यहाँ पे वो select कर लेना है देन यहाँ पे आपको अपने college का name add करना है अगर आपने 12th complete किया है तो अपनी school का name भी add कर सकते हो यहाँ पे आपको board select कर लेना है कौन सी year में आपने पास किया था वो simply यहाँ पे आपको लिखना है यहाँ पे आपको employment period select करना है यहाँ पे अगर आपने experience है तो यहाँ पे आपको अपना employment period डालना है कि आपने यहाँ पे कितने time totally work किया है means start date to end date आपको यहाँ पे simply add करनी है किस particular organization से आपने किया है वो यहाँ पे add करना है किस particular designation में like web development, web design या फिर assessment manager जो भी आपने किया हो वो add करना है employment ID add करनी है अपनी CDC कितनी है वो add करनी है अपना experience यहाँ से select करना है अगर है तो उसके related particular यहाँ पे detail add करनी है नहीं है तो simply यहाँ पे no पे click करना है यहाँ पे process applied for यहाँ कौन सी job के लिए apply करना चाते हो simply पेले वो select करना है like यहाँ पे voice and non voice के लिए job है तो यहाँ पे आप अगर voice के related करना चाते हो means आप अपना voice देना चाते हो और कुछ आपको एक script दी जाएगी script के according आपको अपना voice देना है you can understand and speak आप यहाँ पे Indian language means आप अपनी मात्रुबर्षा समझ सकते हो और उसको बोल सकते हो simply आपको यहाँ पे कुछ details लिखनी है certificate अपना देना है यहाँ पे certificate है आपके पास diploma तो yes करना है नहीं है तो simply यहाँ पे no पे click करना है यहाँ पे आपको यह जो captcha दी गई हुई है simply इसको same to same यहाँ पे print करना है इन देन आपको यहाँ पे यह check box है उसको check करके simply यहाँ पे terms and condition को accept करके आपको यहाँ पे start assessment letter पे click करना है जैसे आप उस पे click करते हो देखो आपके पास एक message आज जाएगा registration successful thanks for submitting your application your assessment has been scheduled kindly request you to check registered email id for further information on assessment validity कि आपका email id आपने यहाँ पे फिलेप किया है उसमें एक mail आएगा और वहाँ से आपको further details देंगे कि कि आपको किस तरह से करना है तो simply आपको यहाँ पे wait करना है कि mail को आ रहा है आपको जैसे mail आएगा उसमें detail में schedule दिया जाएगा कि किस देखे हमें यहाँ पे mail भी आ गया है यहाँ मेंशन है डियर केंडिडे थेंग्स for express any interest in working for concentrics India we looking forward welcoming you in the concentrics family soon यहाँ पाई मेंशन है basic requirements किया है तो आपके पास एक smartphone होना चाहिए यहाँ फिर desktop या फिर laptop होना चाहिए आपके पास webcam and headphone होना चाहिए फोन है तो आपको webcam की requirement नहीं है उसमें से आपको live test देना है means अपना face दिखाना है यहाँ पे simply यहाँ पे mention है दिखो you can complete our assessment on one of the following mobile device you downloading on our online assessment SHL आपको यह application डाउनलोड करनी है यहाँ पे device की link भी देगी हुई है अगर आपके पास android phone है तो यह पड़िकुल लिंक ओपन करनी है अगर आपके पास iPhone है तो इस link ओपन करके यह application डाउनलोड करनी है जैसे यह application डाउनलोड कर लेते हो यहाँ पे आपको जो device की link देगी हुई है कि Mac device है तो यह link open करनी है, Windows device है तो यह link open करनी है, जैसे यह open करते हो simply आपको यहाँ पे click here to start your test click here, means आपको यहाँ पे click करना है और अपनी test को start करना है, जैसे यह start करते हो आपके पास एक timer आ जाएगा और simple कुछ few questions ही दिये होंगे, उस questions को आपको simply answer करना है, अगर आप यह live test म 95,000 है, यहाँ पे mail आपको on the spot आजाएगा कि आप selected हो गए हो या नहीं हो गए हो, तो definitely apply की जाएगा, अगर properly आप यहाँ पे अपनी details fill up कर देते हो, properly यह एक बार live test देते हो, तो compulsory आपका यहाँ पे selection होने वाला है, 15,000 प्लस यहाँ पे job vacancies launch हुई है, और यह एक AC company है, जो employees provide करती है, different company को, तो definitely आपको यहाँ पे work मिल ही जाएगा, तो definitely apply कीजिएगा दोस्तों, और आपको यह link में आपने description box में दे रही हो, वहाँ जाके open करके simply आपको यह form fill up करना है, अगर आपको इसमें कुछ भी issue है, कुछ भी doubts है, मुझे comment box में comment करके पूच सकते हो, और मेर एसे ही वीडियोस देखनेंगे लिए मेरी यूटुब चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए and follow DJ, thank you